अभीनेता रितिक रोशन इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म, विक्त्रम वेधाक को लेकर खूब सुर्खियों में है इस फिल्म में उंके साथ अभीनेता सैफ अली खान भी नजर आने वाले हैं वही रितिक ने हाल ही में फिल्म का फर्स्ट लुक सोशल मीडिया पर किया है, जो काफी पसंद किया जा रहा है। रितिक रोशन ने ये लुक इंस्टाग्राम हेडम पर पोस्ट किया है। उन्होंने अभिनेता सैफ अली खान की फोटो को शेर किया है, जिसमें देखा जा सकता है कि वो जीन्स के साथ सफेद पोलो नेक्ती शर्ट पहने हुए हैं। बता दे, फिल्म, विक्रम वेधा की इस रीमेक में रितिक रोशन और सैफ अली खान साथ नजर आने वाले हैं। अकांट पर शेर किया है, साथ ही उन्होंने कैप्शन में लिखा है, पती पहले से कहीं ज्यादा होट, इसके लिए इंतजार नहीं कर सकती। फिल्म, विक्रम वेधा की कहानी विक्रम और बेताल की लोकता से प्रेरित है। फिल्म एक इमांदार और सक्त पुलिस अधिकारी की कहानी को दर्शाती है, जो एक गैंस्टर का पता लगाने और उसे मारने के लिए निकल पड़ता है। ये फिल्म मूल रूप से तमिल भाशा में आर, माधवन और विजय सेतुपती द्वारा अभी मीत है। वहीं पिछले महीने रितिक रोशन ने इसी फिल्म से अपना लुक शेयर किया था, जिसे माधवन द्वारा काफी पसंद किया गया था। इस पोस्ट पर उन्होंने कमेंट करते हुए लिखा था, अब ये एक वेधा है, जिसे मैं देखना चाहता हूँ। वाह भाई, ये महा काव्य है। बता दे, रितिक रोशन के पास विक्रम वेधा के अलावा, फाइटर भी है, जिसमें उनके साथ दीपिका पादुकोन नजर आने वाली है। इसी के साथ उनके पास वार का सीक्वल और क्रिश्चार भी पाइपलाइन में है। वही सैफ अली खान की बात करें तो वो अभी नेता प्रभास के साथ फिल्म आदिपुरुश में काम करने वाले हैं।